नमस्कार व्यूअर्स, स्वागत है आपका अनूप सिंह टॉक्स में। आज भी मेरे साथ जो बच्ची मौजूद हैं, जो स्टूडेंट मौजूद हैं, वो हैं भारतीय शिक्षा केंद्र हायर सेकेंडरी स्कूल दोमाना की, जिन्होंने 98.4 स्कोर किया है अभी रिसेंटली जो क्लास टेन का एग्ज़ाम रिज़ल्ट जो अभी अनाउंस हुआ है। तो डायरेक्टली हम इनसे बात करेंगे, जानेंगे इनकी सक्सेस स्टोरी के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे वो छोटे ऐसे टिडबिट्स जिनको बच्चे अगर फॉलो अप करें तो वो भी इनके जैसे अ, इनका जैसा स्कोर कर सकते हैं। सो, बेटा सबसे पहले मुझे अपना नाम बताएं और अपना स्कोर बताएं, मैंने तो बता ही दिया है।
मेरा नाम Radhika Sharma है और मैंने टेंथ में 98.4 स्कोर किया है।
वेरी गुड, कॉन्ग्रेट्स बेटा। uh, बेटा मुझे एक बात बताओ कि एक्सपेक्टेशंस तो होती हैं रिजल्ट से पहले और थोड़ी सी अटकलें भी चलती रहती हैं कि uh, मेरा रिज़ल्ट जो है वो कैसा आएगा कैसा नहीं आएगा, और इवन के जो जो बच्चे टॉप करते हैं उनको भी ये एक्सपेक्ट नहीं होता है कि at the end of day क्या मैं टॉप कर करूँगी या नहीं करूँगी। तो the day when your result was announce, जब रिजल्ट अनाउंस हुआ, जब डिक्लेयर हुआ, तो आप कहाँ थे तब और आपका फर्स्ट रिएक्शन क्या था आपका उस टाइम पे?
मतलब मैं स्कूल में ही थी, छुट्टी हो रही थी, तो मेरी मम्मा मुझे लेने आए, तो मुझे मतलब लगा कि बारिश हो रही है तभी मम्मा लेने आए अम्ब्रेला लेके। तो मम्मा रो रहे थे मेरे, तो मैंने कहा कि आप रो क्यों रहे हो? तो मम्मा कहते हैं कि तुम्हारा रिजल्ट निकल गया है और तुम्हारा 98.4 है। तो मतलब पहले तो मैं बिल्कुल शॉक हो गई कि रिज़ल्ट निकल गया है जब उन्होंने बोला, पर जब पता चला कि 98.4 है तो मतलब आंखों में से बिल्कुल आंस आंसू निकलने शुरू हो गए और मतलब कि मैं खुश थी, दुख नहीं था कि मैं 98.4 है तो बहुत खुश थी। बट वो स्ट्रगल याद आया कि जब मैं अपनी लिमिट से अपने आप को पुशअप करती थी कि नहीं मुझे करके ही सोना है, मतलब कि रात को मतलब लेट नाइट तक पढ़ते रहना मैंने और सुबह भी जल्दी उठ के पढ़ना, तो वो जब स्ट्रगल याद आता है तो फिर बहुत मतलब रोना ही आ गया मुझे।
मतलब इमोशनल हो गए, तो वो जो आंसू थे वो वो बेसिकली खुशी के आंसू थे, है ना, जो वो आंसू आए। तो बाकी सब टीचर्स का क्या रिएक्शन था उस टाइम पे? आ, जो आपके टीचर्स थे वो भी आपसे सेम ऐसी उम्मीद लगा रहे थे कि वो कुछ आपसे थोड़ा बहुत अलग एक्सपेक्ट कर रहे थे? तो रिजल्ट जब आया तो उनको थोड़ा सा शौक लगा कि मतलब उनका था कि ठीक है Radhika will be the topper, उनका क्या रिएक्शन था सभी टीचर्स का?
पहले तो प्रिंसिपल मैम ने मुझे कॉन्ग्रेचुलेट किया, उन्होंने मतलब बहुत अच्छे से किया, उन्होंने मतलब कहा कि तुमने बहुत अच्छे किया है। बट हाँ, मुझे लगता है कि टीचर्स को एक ना एक मतलब उम्मीदें थी मेरे से कि हाँ राधिका कर सकती है, क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत बार क्लास में बोला था, सर आपने भी बहुत बार बोला था कि मेरे अंदर पोटेंशियल है उस चीज़ का। तो मैंने मतलब काफ़ी अपने आप को अंडर एस्टिमेट कर दिया था जब टेंथ में थी मैं। मैंने सोचा था कि मैं नाइन्टी वन टू तक लाऊंगी तो बहुत अच्छा है, बट जब आप सब टीचर्स बोलते थे कि नहीं आपके अंदर वो मतलब पोटेंशियल है कि आप ज़्यादा कर सकते हो, तो मैंने सोचा कि हाँ अगर टीचर्स बोल रहे हैं इसका मतलब मेरे अंदर कुछ तो बात है, तभी टीचर्स बोलते हैं। तो फिर मैंने आपको मतलब किया कि हाँ अब तो मुझे मतलब पोजीशन लानी ही लानी है, तो मैंने इसलिए किया। और सभी टीचर्स ने मतलब बहुत अच्छे से मतलब मुझे पढ़ाया था, मतलब गलतियाँ जब निकालते थे थोड़ा होता था कि मेरी गलती ये वो, बट मुझे अब पता चला कि वो गलतियाँ क्यों निकली। मैंने उन पर बिल्कुल फोकस किया, जैसे कि मेरी हिंदी में निकलती थी, इंग्लिश में मैंने ग्रामर में बहुत गलतियाँ की थी जब मैंने एग्ज़ाम दिया था, हाफ ईयरली के, तो मैंने उन चीज़ों को मतलब बिल्कुल मतलब बेसिक से शुरू करके मैंने उनको मतलब क्लियर किया एकदम। और हिंदी की मैं तो मतलब मैंने बिल्कुल ऐसे कर लिया कि मतलब एक गलती भी नहीं होने दूँगी हिंदी और इंग्लिश में, क्योंकि मेरी ज़्यादा गलतियाँ उनमें ही निकलती थी। सर आपने पेपर चेक किया, मैंने देखा भी था, लैंग्वेज में बहुत गलतियाँ करती थी, बट अब मैंने बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया अपने आप को और मैं बहुत खुश भी हूँ कि आप सब टीचर्स की वजह से मुझे पता चला कि मेरे अंदर कमियाँ किस किस चीज़ की हैं और मैंने वो फुलफिल कर ली हैं, तो मुझे उस बात की बहुत ज़्यादा खुशी है।
बहुत अच्छी बात है बेटा, यही सबसे बड़ी बात होती है कि जब आपको वो चीज़ें बताई जाएं जो आपके ड्रॉबैक्स हैं, जो आपकी छोटी छोटी सी कमियां हैं, उन्हीं को जब आप ओवरकम करते हैं तो डेफिनेटली आप वो सेट टारगेट अचीव करते ही हैं। चलिए, ये तो रहा स्कूल का आपका फर्स्ट डे, जिस दिन इनफैक्ट जब रिजल्ट निकला तो आपका जो पूरा का पूरा जो स्कूल का माहौल एक बना था, तो फैमिली का क्या एक्सपेक्टेशन था? चलो स्कूल वाले तो आपसे एक्सपेक्ट कर ही रहे थे, लेकिन आपके फैमिली वाले क्या आपसे एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ठीक है राधिका will be nineties या राधिका मतलब यूनानिमसली कुछ अलग से ही कर जाएगी, ऐसा कुछ था? या मम्मी पापा को क्या लगा कि नहीं भाई राधिका बेटी ने 98 स्कोर कर लिया तो oh my god this is something unbelievable, कुछ ऐसा था या वो एक्सपेक्ट कर रहे थे सेम?
मतलब कि जब से मैं छोटी आई हूँ, मतलब क्लास की टॉपर ही रही हूँ मैं, तो मेरे मम्मी पापा को मतलब बचपन से ही मुझ- मुझसे मतलब मतलब बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं। तो मतलब कभी कभार अगर मैं पढ़ रही होती थी, मैं सोने के लिए सोचती थी कि आज जल्दी सो जाती, तो मेरे को लगता था नहीं राधिका, मम्मी पापा ने इतनी उम्मीदें लगाई हैं तेरे साथ, तुझे कुछ करके दिखाना है। तो जब मैंने पापा को बताया, पापा ने तो मतलब पहले तो मुझे हक किया और बहुत ज़्यादा मतलब ब्लेसिंग दी कि तुमने बहुत अच्छा किया ये वो। तो पापा ने एक जोक भी किया, कहते हैं कि मैंने कभी मतलब इतना प्लस करके स्कोर नहीं किया जितना तुमने मतलब पूरा मतलब किया तुमने। तो मेरे को वो भी था। और मम्मा तो मतलब मेरे काफ़ी इमोशनल है, मतलब तो वो तो रोना ही शुरू हो गया। उन, उन- वो तो यही बोल रहे थे मुझे पता था तुम कर सकती हो, बट तुम अपने आप को अंडर एस्टिमेट करती थी, बट तुम कर सकती हो। तो अब मैंने यही सोचा कि मैं अपने आप को अंडर एस्टिमेट कभी नहीं करूँगी, जैसे मैंने किया था टेंथ में, अपने आप को हमेशा कॉन्फिडेंट फील करूँगी और मोटिवेटेड फील करूँगी।
बहुत बढ़िया। अच्छा बेटा, मुझे एक चीज़ बताओ, जैसा कि आपको पता है आजकल का जो मतलब दौर है और आजकल का जो नया मतलब जो टाइम चल रहा है अभी, तो मार्क्स ठीक है, पोजीशन भी बच्चे लाते हैं, 99 भी बच्चों ने स्कोर किया अभी सीबीएसई का रिजल्ट जो आया, और इनफैक्ट अभी 100% भी आए हैं बच्चे के, five five hundred out of five hundred भी बच्चों ने स्कोर किया है। लेकिन बेटा एट द लॉन्ग रन, अगर हम लंबी रेस का अगर हम मान के चलें कि लाइफ में आगे हमने अगर बढ़ना है, किसी बड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तरफ जाना है, तो वहाँ आपको भी पता है कि मार्क्स तो इतने मैटर नहीं करेंगे। जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आपने कोई फॉर्म फिल करना है या कोई एंट्रेंस एग्जाम देना है, तो वहाँ सिर्फ आपकी मतलब महज वो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए और वो एकमात्र एक परसेंटेज आपकी पूरी होनी चाहिए। लास्ट जो चीज़ मैटर करेगी, क्या आप वो एग्जाम क्वालिफाई कर पाए कि नहीं कर पाए। तो क्या अभी आप इन मार्क्स की रेस में ही अपने आप को दौड़ा रहे हो या आपने अपने आप को पूरा मेंटली तैयार किया कि मुझे बड़े से बड़ा कोई एग्जाम क्वालिफाई करना और उस टारगेट को अचीव करना है? तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि भाई नंबरों की रेस में ही आप गुम हो गए हो?
सर मैं तो अपने पेरेंट्स को भी बोलती हूँ कि मार्क्स मतलब मैटर ही नहीं करते हैं, सब नंबर है, मतलब कि टेंथ की मार्कशीट हमारी किस काम आएगी, सिर्फ डीओबी देखने में। तो अगर हमें लॉन्ग रन में सोचते हैं तो हम पहले मतलब बेसिक्स क्लियर होना चाहिए बिल्कुल, मतलब ये नहीं हमें पढ़ना है तो मार्क्स के लिए पढ़ना है, हमें नॉलेज के लिए पढ़ना है अपने, कि जाके आगे जाके कोई भी एग्जाम दे तो हम मतलब ये ना हो कि सिलेबस हमें मतलब स्टार्टिंग से शुरू करना पड़े। क्योंकि जितने भी अब जैसे कि अब मैंने नॉन मेडिकल रखा है तो, तो मुझे जेई का एग्ज़ाम देना पड़ेगा, तो जेई में अब ये थोड़ा ना कि वो कॉलेज वाला डालेंगे, वो इलेवन ट्वेल्थ का ही बेसिक डालेंगे। तो अगर मैं यहीं से पढ़ना शुरू करूँगी अच्छे से तो मार्क्स तो अच्छे आएंगे ही आएंगे, तो साथ में वो भी क्लियर होगा ही होगा। तो यही चीज़ है मेरी कि मतलब बेसिक्स पूरे क्लियर होने चाहिए इंसान को। और इलेवन ट्वेल्थ को बच्चे बहुत लाइटली ले लेते हैं। आफ्टर टेंथ मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है, अपने कुछ फ्रेंड भी हैं, मतलब उन्होंने कहते हैं टेंथ का रिजल्ट निकल गया, अब हम मतलब कि एंडिंग में पढ़ाई करेंगे, इलेवंथ का बोर्ड है, क्या ही होता है बोर्ड इसका ये वो, पर उनको ये नहीं पता चलता कि अभी उनके मार्क्स तो आ जाएंगे जैसे तैसे करके, बट आगे जाके उनको क्या प्रॉफिट होगा उस चीज़ का, मतलब लॉस ही है उनको, किसी चीज़ का कोई मतलब है ही नहीं फ़ायदा, मतलब कि क्या होगा। मैं तो उनको बोलती हूँ कि तुम कर लो अभी, मतलब मेहनत करने की यही दिन है, इलेवन ट्वेल्थ ही है हमारी, दो साल है, फिर कॉलेज में जाके मतलब कि बच्चे पढ़ते हैं बट इतना नहीं जितना हम इलेवन ट्वेल्थ में अपने आप को मतलब वो करते हैं, अपनी लिमिट से ज़्यादा पुशअप करते हैं। तो मैं वही कह रही थी कि सबको पढ़ना चाहिए, मतलब रूटीन तो बनानी चाहिए पढ़ने के।
मैंने कल देखा कि आपकी जो इंटरेक्शन है वो आपके जूनियर से मैम करवा रहे थे कल, तो क्या कुछ खास चीज़ें रही उस इवेंट की जो कल हुआ और किस तरीके से आपके पूरे स्कूल ने और पूरे स्टाफ ने आपको मोटिवेट किया और एक तरह से कैसी एनकरेजमेंट मिलती है जब आप इतना अच्छा करते हैं और स्कूल की तरफ से भी जब आपको पॉजिटिव रिस्पांस मिलता है तो वो कैसी फीलिंग्स रहती हैं आपकी?
मतलब कि मैंने
क्योंकि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि आप बीएसके स्कूल की टॉपर हैं, इसलिए मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ।
मुझे मतलब जब कहा कि आपको टेंथ में देना, मुझे काफ़ी प्राउड फील हुआ कि मतलब मैं भी मतलब जैसे सब मोटिवेट करते हैं मैं भी मोटिवेट करना चाहूँगी उनको। मैंने उनको मतलब मोटिवेशन तो सब उनको देते हैं, बट मैंने उनको एक सिंपल सी बात बताई कि उनको जैसे कि हंड्रेड मार्क्स स्कूल से मिलने हैं, मतलब टेन परसेंट, तो कोई चीज़ उनको टीचर मतलब किसी बच्चे ने उनको ये नहीं समझाया कि आपको टेन परसेंट कैसे मतलब वो अटेन करने हैं। बस उनको ये बताया कि आपको पढ़ना चाहिए, टाइम टेबल बनाना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। तो मैंने उनको बस ये बताया कि आपको अपना बिहेवियर टीचर्स के मतलब प्रति कैसा रखना चाहिए और आपको मतलब कैसे डिसिप्लिन में रहना चाहिए और कैसे मतलब फ्री में के मार्क्स हैं, आपको मतलब कि थोड़ा तो एफर्ट लगाना चाहिए। दस परसेंट, नाइन्टी परसेंट आपको खुद मतलब बोर्ड से लेने हैं और टेन परसेंट फ्री के आपको स्कूल से मिल रहे हैं, तो कुछ एफर्ट्स लगाओ जिससे आपको वो हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स मिल जाए। मैंने उनको ये बताया और मतलब एप्रिसिएशन जब मुझे मतलब सबके सामने मिल रही थी, मतलब प्रिंसिपल मैम कहते कि राधिका के लिए तालियां बजाओ, राधिका आपकी स्ट्रेटजी क्या थी, ये वो, मतलब बहुत खुशी हो रही थी मन में कि हाँ मतलब कि जैसे कि मतलब मैंने बहुत ज़्यादा इतनी खुशी है सर मैं बता भी नहीं सकती, इतनी खुशी हो रही थी मुझे।
नहीं, मैं समझ सकता हूँ क्योंकि आपने जहाँ तक मेरे को बताया तो कि आप अभी स्कूल में अभी आए हैं लास्ट ईयर ही, और लास्ट ईयर आकर ही आपने उन ऐसे बच्चों को मतलब एक तरह से पीछे छोड़कर आपने यूनानिमसली परफॉर्म किया है, तो वो चीज़ मैं आपकी मतलब समझ सकता हूँ। एक और चीज़ बेटा मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जो स्ट्रैटेजीज होती हैं वो हर एक बच्चे की अलग अलग स्ट्रैटेजीज होती हैं। जो मीडियोकर बच्चे हैं उनकी अप्रोच उनकी पढ़ाई के लिए डिफरेंट रहती है। जो बच्चे थोड़ा सा अलग उस टॉप लेवल पर पहुंच जाते हैं उनकी स्ट्रैटेजी कुछ अलग रहती है। लेकिन एक कॉमन चीज़ होती है जो सब में होती है, क्लास टीचर सेम है, ठीक है, टाइमिंग सेम है। हाँ, ये हो सकता है कि आपने अपनी अलग से एक्स्ट्रा क्लासेस कहीं और ली हैं, लेकिन जो लास्ट के डेज की आपकी जो तैयारी है वो कितनी मैटर करती है। मतलब जैसे आज आपका सेशन शुरू हुआ है, आपके एग्जाम्स नेक्स्ट ईयर मार्च में होने वाले हैं, तो वो जो लास्ट के महीने होते हैं, जो वो लास्ट के तीन चार महीने और लास्ट के जो दो महीने होती हैं, मतलब how much crucial that last time period is before your exam, तो आपने उसको कैसे हैंडल किया और आपके लिए वो कितना क्रूशियल टाइम था?
मेरे लिए काफ़ी मतलब डिप्रेसिंग टाइम था, क्योंकि मुझे अपने आप पे इतना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था उस टाइम पे कि मैं कर पाऊँगी कि भी नहीं। तो मेरा यही था, मैं क्या करती थी कि मतलब मैथ्स मैंने मतलब जनवरी में पूरा मैंने मैथ्स निकाला और साइंस को मैंने बहुत अच्छे से रीड आउट किया। मुझे पता था कि यही सब्जेक्ट्स हैं जिनमें मतलब मेरे को कॉन्फिडेंस है अपने ऊपर। तो मैंने मैथ्स और साइंस को मतलब इतना सॉल्व करती थी, एग्जाम्पल्स मतलब जो मेरे बुक में भी नहीं होती थी मैथ्स की एग्जाम्पल, मैं वो भी सॉल्व करती थी। क्या पता आ जाए कि मतलब शायद मेरे मन में रहता था शायद अगर ऐसा हो गया, जैसे कि हमारा सेवेंटी थर्टी का था तो सबने कहा कि फिफ्टी सिक्स का ही करना है, बट मैं ऐसी थी, मैं कहती थी शायद अगर उन्होंने पूरा पेपर चेक किया तो, तो बच्चे कहते तू पागल है, तू पागल है, फिफ्टी सिक्स का करके आ जाना हो जाएगा। बट मैंने हर एक पेपर सेवेंटी फाइव फाइव तक किया और इंग्लिश और मैथ और साइंस का पेपर मैंने पूरा एटी का किया और हिंदी का भी, बस एस एस टी का रह गया था मेरा जो एटी का नहीं कर पाई मैं। और मेरा यही था कि मैं लास्ट के दिनों में मैंने अपना मतलब सोशल मीडिया सारे प्लेटफॉर्म्स डीएक्टिवेट कर दी, क्योंकि ये बहुत बड़ी डिस्ट्रैक्शन होती है बच्चों के लिए। मतलब आजकल का तो मतलब यूथ, हर एक यूथ मतलब सोशल मीडिया चला यूज़ ही करता है। तो मैंने डीएक्टिवेट किया क्योंकि मुझे बहुत डिस्ट्रैक्शन होती है। स्टार्टिंग में मैंने देखा कि जब मैं अप्रैल में आया मतलब स्कूल में आई तो मेरे ग्रेड्स काफ़ी डाउनफॉल हुए थे, तो सोशल मीडिया को मैंने मतलब उसका दिया था कि मैं यूज़ करती थी तो तभी मेरे कम हुए। तो मैंने कहा कि वो गलती मैं वापस नहीं करूँगी, तो मैंने डीएक्टिवेट किए और मैंने एक टाइम टेबल ऐसा मतलब अपना बनाया कि मतलब कि फॉलो मैं कर लेती थी। मैंने अपने आप को उस चीज़ से अडेप्ट ही कर लिया था, मतलब बिल्कुल कि मुझे ऐसे ही मतलब मेरी लिविंग ही बिल्कुल वैसी हो गई थी। मैं सुबह उठती थी, सुबह उठ के पहले मैं एस एस टी रिवाइज़ करती थी, फिर मैं मतलब नहा धो के मतलब खाना वगैरह खा के मैं थोड़ी मम्मा की हेल्प करवाती थी, फिर उसके बाद मैं मैथ्स निकालती थी, फिर मैं ट्यूशन चली जाती थी, फिर मैं आके थोड़ी सी रेस्ट कर लेती थी या मोबाइल यूज़ कर लेती थी, सॉन्ग सुन लेती थी क्योंकि वो काफ़ी रिलैक्स देते हैं तभी। फिर मैं आके आ, हिंदी इंग्लिश को ओवर ओवर पढ़ती थी क्योंकि मैं हिंदी और इंग्लिश को कभी रट्टा नहीं मारती थी, मैं लर्न नहीं किया, मैंने समझा ही है, तो मैं समझती थी उनको। फिर मैं फिर से रात को मैथ्स और साइंस पे आ जाती थी। और मैथ्स और साइंस मुझे लगता है रात को पढ़ने के लिए काफ़ी सूटेबल सब्जेक्ट्स है क्योंकि इनको लर्न नहीं करना होता और रात को हमारा माइंड जो होता है मतलब काफ़ी थका होता है, तो अगर हम गाने सुनते सुनते उनको पढ़ें तो काफ़ी मतलब चिल्ड में मतलब हमें लर्न भी हो जाता है। तो मैं ऐसे करती थी। और मतलब जब मार्च महीना आया, पीक टाइम आया हमारा ट्वेंटी एट मार्च, मतलब मैंने खाना मतलब खाना पीना जिसे कहते हैं वो भी छोड़ दिया। मैं कहती थी मम्मा बाद में खाऊंगी, तो मम्मा बोलते थे खा ले खा ले खा ले, कितना पढ़ेगी अब रुक जा, जितना मतलब तूने कर लिया सारा रिवाइज वही है, बहुत तक आ जाएंगे उतने मार्क्स।
बहुत है।
तो मैं कहती थी नहीं, अगर उन्होंने वो डाल दिया ये डाल दिया, तो घर वाले भी कहते थे तू पागल हो जाना, इतना स्ट्रेस नहीं लेना होता है। और जब मेरा फर्स्ट एग्ज़ाम था, मैं फर्स्ट एग्ज़ाम से पहले इतना मतलब डिप्रेस्ड हो गई थी कि मैं रोना ही शुरू हो गई। तो मेरी मम्मा कहते कि रोना नहीं है ऐसे, फिर अनलक होता है, अनलकी होता है रोना। तो फिर मैंने बाकी पेपर्स में कॉन्फिडेंस हो गया, मतलब कॉन्फिडेंट हो गई थी मैं, क्योंकि पहला पेपर थोड़ा वो होता है कि कैसा आएगा क्या।
नहीं, उसमें हाँ नेचुरली थोड़ा सा फील तो होता है।
हम्म हम्म। तो फिर नेक्स्ट पेपर में मैंने बिल्कुल भी नहीं रोया, मैं कॉन्फिडेंस हो के जाती थी। बच्चे मतलब वहाँ पे खड़े होके मतलब बुक्स खोल के रिवाइज़ कर रहे हैं, मैं बिल्कुल रिवाइज़ नहीं करती थी, क्योंकि जो घर में बैठ के भी नहीं पढ़ पाए तो वो वहाँ जाके क्या पढ़ेंगे।
बिल्कुल। हर एक, और वैसे भी राधिका बेटा, हर एक बच्चे की अपनी अपनी एक पर्सनल स्ट्रैटेजी होती है कि आपका अपना पर्सनल इंटरेस्ट किस सब्जेक्ट में कितना है और आप कितना टाइम किस सब्जेक्ट को डिवोट करेंगे तो वो आपको ओवरऑल जो है वो सब्जेक्ट उतना आउटपुट देना शुरू कर देगा। चलिए, ये तो सारी रही आपकी जर्नी की कहानी, लेकिन एज सच सिर्फ पढ़ाई करते रहते हो चौबीसों घंटे की, या कुछ मस्ती या खेल कूद में भी आप अपने आप को इन्वॉल्व रखते थे? किसी को करिकुलर एक्टिविटी में भी आपने पार्टिसिपेट किया, या जो बच्चे आपको देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, तो वो तो बेचारे इतना सख्त टाइम टेबल तो फॉलो कर ही नहीं पाएंगे जितना आप कर रहे हो, तो उनको आप क्या बताओगे कि राधिका सिर्फ स्टूडियस बच्ची थी, सिर्फ मतलब पढ़ती रहती थी, या कुछ और भी एक्टिविटीज़ में राधिका पार्टिसिपेट करती थी?
मैंने टेंथ में मतलब ये नहीं सिर्फ पढ़ाई की है, मैंने मतलब काफ़ी मस्ती भी की है, मतलब क्लासमेट्स के साथ। मैंने बहुत सारी मतलब स्कूल की एक्टिविटीज़, रामलीला, क्राफ्टिंग से लेके हर एक एक्टिविटी में पार्ट लिया। स्पोर्ट्स में नहीं लिया। अ, मैं घर में जाके मतलब कभी कभी मतलब मन करता था तो मैं लूडो, कैरम ये सब चीज़ें खेल लेती थी। बैडमिंटन खेलती थी मैं बहुत, क्योंकि वो मतलब काफ़ी रिलैक्सिंग लगता था। क्रिकेट खेल लेती थी, अगर भाई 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 बहन खेल रहे होते तो क्रिकेट खेल लेती थी। और मतलब ये नहीं था, और कुछ मतलब मैंने मोबाइल गेम्स भी खेली थी बहुत सारी, जैसे कि गेंशिन इम्पैक्ट वगैरह मैं खेलती थी। मतलब मुझे लगता था कि माइंड रिलैक्सिंग गेम्स हैं, मतलब गेम्स अगर हम खेलें तो मतलब ओवर यूज़ नहीं, हर एक चीज़ की कोई डिसएडवांटेज और एडवांटेजेस होती हैं। एक्सेस और deficiency of everything is dangerous and harmful. So मैं लिमिटेड खेलती थी, हाँ एक घंटा खेला बस, फिर पढ़ना शुरू कर दिया, बस रिलैक्स हो गया माइंड, ज़्यादा नहीं।
ठीक है। राधिका बेटा, मुझे एक बात बताओ कि टेंथ में आप इस स्कूल में आए, तो आपको क्या लगता है आज इस स्टेज पे दूसरे साल आप स्कूल में हो, तो whether to be here in this school was your right choice, और मतलब आप पछताते हो आज कि नहीं मुझे स्कूल में नहीं आना चाहिए था, या ऐसा कभी कुछ ऐसा फील आया, या आपको लगता है कि yes your future is in safe hands and definitely यहाँ पे जो भी कुछ जैसे भी यहाँ पे किया जा रहा है द बेस्ट है, आपका इसके ऊपर क्या कहना है?
मेरे भैया यहाँ से पढ़ के गए थे, तो उन्होंने ही मुझे सजेस्ट किया कि राधिका को इस स्कूल में डाल दे टेंथ में, ये काफ़ी अच्छा स्कूल है। और मैंने मतलब यही सुना था कि भारतीय शिक्षा में बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा एफर्ट्स पुट करते हैं टीचर्स।
तो जब मैं स्कूल में आई, मुझे मतलब पहले पता नहीं था कि कैसा पेपर का पैटर्न होता है, बट जब मेरे को पता चला कि हाँ यहाँ पे तीन बार प्री बोर्ड्स होंगे तो ये तो मुझे काफ़ी पहले मतलब डिप्रे मतलब लगा कि कि बच्चों के ऊपर एक तरह का बोझ है एक दिन में इतना ज़्यादा सिलेबस कवर करना। बट मुझे लगा फिर बाद में कि हाँ ये हमें ही मतलब प्रिपेयर कर रहे हैं बोर्ड एग्जाम्स के लिए। और जब हम बोर्ड एग्जाम्स के लिए मतलब तीन बार प्री बोर्ड हुए हमारे, जितनी बार भी एग्जाम्स हुए, मतलब एंड में तो हमें रिवाइज़ करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, मतलब बिल्कुल ऐसे टिप्स पे हो गए। मुझे लगता है मेरी बेस्ट चॉइस थी कि मैं बी एस के में आई। मुझे इतना मतलब इतना अच्छा स्टाफ यहाँ का, और मतलब प्रिंसिपल मैम तो मतलब मैं कहूँगी सबसे बेस्ट ही प्रिंसिपल मैम है हमारे, मतलब बच्चों को समझते हैं इतने अच्छे से। मैंने ऐसा प्रिंसिपल कभी नहीं देखा, मैंने जितने ही प्रिंसिपल देखे वो रूड होते हैं काफ़ी, मतलब बच्चों की बातें सुनते हैं, सिर्फ टीचर्स की बात सुनते हैं। बट प्रिंसिपल मैम हमारी इतनी अंडरस्टैंडिंग है, और मतलब बच्चों की हर एक बात मतलब समझते हैं हमें। तो वैसा प्रिंसिपल मतलब हमें तो ब्लेस्ड है कि हमें प्रिंसिपल मैम जैसी मैम मिली है।
अब राधिका बच्ची के फ्यूचर प्लान्स क्या हैं? राधिका बच्ची ने अब कौन से सब्जेक्ट्स लिए हैं और आगे फ्यूचर में अब वो क्या करने जा रही हैं और अब कौन सा नया टारगेट उन्होंने सेट किया हुआ है जिसके मगर वो पढ़ चुकी हैं?
सर मैंने पीसीएम लिया है। पीसीएम मैंने जेई आईआईटी जेई मेंस को क्रैक करने के लिए लिया है। और मैं सर मैं अभी रिवील नहीं करूँगी, कहते हैं कि रिवील कर दो तो फिर पूरा नहीं होता है।
नहीं।
<laughs> तो मैं काफ़ी सुपरस्टिशियस भी हूँ, तो तभी मैं रिवील नहीं करूँगी।
Okay
Sorry sir.
okay okay no problem. चलिए, ये थी राधिका बेटी जिन्होंने 98.4% स्कोर किया और भारतीय शिक्षा केंद्र हायर सेकेंडरी स्कूल जो दोमाना में है उसकी ये स्टूडेंट थी। तो अपनी सक्सेस स्टोरी शेयर कर रही थी, अपना सक्सेस मंत्रा हमारे साथ शेयर कर रही थी। तो जितने भी बच्चे इनको सुन रहे हैं, जैसे कल भी मैंने एक इंटरव्यू करा था, तो जितने भी बच्चों से हम जो जो कुछ भी अच्छी बातें सुन रहे हैं, अब इनके टेस्ट और इनके अपने कैपेसिटी और कैपेबिलिटी के हिसाब से इन्होंने परफॉर्म किया। जो भी स्ट्रैटेजी इनकी रही, इन्होंने अपनी उस स्ट्रैटेजी को अपनाया और फाइनली ये रिजल्ट लाया। ज़रूरी नहीं है कि जो बच्चे इनको सुन रहे हैं उनको भी ऐसी स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है, लेकिन एक चीज़ सभी बच्चे कॉमनली ये बताते हैं कि कॉन्टिन्यूटी और कंसिस्टेंसी जो है वो किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करवा के ही छोड़ती है। तो आपने हमेशा बच्चों एक चीज़ रखनी है याद कि जो भी चीज़ आप कर रहे हैं, जिस तरफ भी आप बढ़ रहे हैं, उसमें आपने कॉन्टिन्यूटी रखनी है और अपना एफर्ट कभी भी छोड़ना नहीं है। सो।